रोहित शेट्टी के सामने Karanveer Mehra, Shilpa Shirodkar और साथ में Chahat Pandey हो, हर किसी ने यहाँ पर Avinash Mishra की ऐसी गंदी सच्चाई बता दी कि रोहित शेट्टी भी देखते रह गए। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि आज का weekend ka waar काफ़ी स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज आपको देखने को मिलने वाला है कि रोहित शेट्टी बिग बॉस के घर के अंदर जाएंगे, सभी घर वालों से मिलेंगे और एक स्पेशल टास्क भी करते हुए नजर आएंगे। और इसी टास्क के दौरान Karanveer Mehra जमकर यहाँ पर फटकार लगाते नजर आने वाले हैं रोहित शेट्टी के सामने Avinash Mishra को। क्या कुछ होगा यहां पर रोहित शेट्टी के इस टास्क में, चलिए आपको बताते हैं। लेकिन चैनल पर पहली बार आए हैं, जल्दी से आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। सबसे पहले रोहित शेट्टी तो मंच पर आने वाले हैं, उसके बाद घर के अंदर जाएंगे और जैसे ही वो घर के अंदर जाएंगे एक टास्क वो खिलवाएंगे जहां पर एक कंटेस्टेंट को आगे खड़ा कर दिया जाएगा और बारी-बारी से कंटेस्टेंट आकर उसकी पॉजिटिव या नेगेटिव बात कहेंगे। ऐसे में Avinash Mishra की जब बारी आएगी तो सामने आएंगे Karanveer Mehra और Karanveer Mehra पूरी तरह से भांडा फोड़ते हुए नजर आने वाले हैं Avinash Mishra का। Karanveer Mehra कहेंगे कि रोहित शेट्टी सर, Karanveer Mehra इससे पहले के सारे सीजन देख कर आया है और उसके दिमाग में ये है कि घर के अंदर जो सबसे ज़्यादा लड़ाइयाँ करता है, जो सबसे ज़्यादा मुद्दे उठाता है, जो ज़ोर ज़ोर से बात करता है, चिल्लाता है, उसका नाम घर के बाहर बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसलिए ये बिग बॉस के घर के अंदर जब से आया है तब से चिल्ला रहा है, तब से ये बिग बॉस के घर के अंदर लड़ाइयाँ कर रहा है। यहाँ पर ये भी कहने वाले हैं Karanveer Mehra कि Avinash Mishra को बिग बॉस सीजन 18 में सबके सामने हीरो भी बनना है, अविनाश को सबके सामने विलन भी बनना है। इसको हर चीज़ सबसे पहले चाहिए, इसको हर चीज़ सबसे पहले करनी है, क्योंकि ये सोचता है कि अगर मैं सबसे पहले जाऊंगा, लड़ाइयाँ करूंगा, हर किसी से डरूंगा नहीं और हमेशा काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहूंगा तो घर के बाहर की जनता मुझे देखती रहेगी और घर के बाहर की जनता जो है वो मुझे ही पसंद करेगी। तो यहाँ पर पूरा भांडा फोड़ कर रख दिया Karanveer Mehra ने रोहित शेट्टी के सामने और रोहित शेट्टी भी Karanveer Mehra की ही यहाँ पर बात सुनते नजर आएंगे, उनका साथ देते नजर आएंगे, क्योंकि Karanveer Mehra रोहित शेट्टी को काफ़ी अच्छी तरह से जानते हैं। इससे पहले वो खतरों के खिलाड़ी में थे और खतरों के खिलाड़ी को Karanveer Mehra पूरी तरह से जीत कर भी आए हैं। तो रोहित शेट्टी ये कहते भी नजर आएंगे कि यहाँ पर जितने भी कंटेस्टेंट हैं कहीं ना कहीं मेरे लिए बराबर तो हैं, लेकिन Karanveer Mehra मेरे लिए काफ़ी स्पेशल है और मैं चाहता हूँ कि ये बिग बॉस के घर के बाहर जब आए तो इसके हाथ में ट्रॉफी हो, बिना ट्रॉफी के वो घर के बाहर नहीं आए। ये बात जो है Karanveer Mehra के सामने, सभी घर वालों के सामने रोहित शेट्टी कहते हुए नजर आने वाले हैं। कुल मिलाकर बात करें तो आज का weekend ka waar काफ़ी धमाकेदार होने वाला है, काफ़ी ट्विस्ट भरा होने वाला है और आज का weekend ka waar काफ़ी स्पेशल और स्टार से भरा हुआ होने वाला है, क्योंकि आज देवगन भी देखने को मिलने वाले हैं, रोहित शेट्टी भी देखने को मिलने वाले हैं। आपका कहना है कमेंट करें, ऐसी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।